Hello everyone, this is Dr. Neelam Avtar Singh, homeopathic consultant. आज हम एक आस्थमा के केस की बात करेंगे। एक बच्चा है जिसको आस्थमा की प्रॉब्लम है। So this is a girl, 12 साल की लड़की की बात है, 10 साल पुराना ये केस है। इसको अस्थमा तकरीबन 5 साल की एज में हुआ और बहुत ज़्यादा छींकें आया करती थी, बहुत ज़्यादा नोज़ फ्लो करना, और कितने साल ऐसे चलता रहा, चलते चलते उसको अस्थमा हो गया, जो कि डस्ट से, स्मोक से, ठंड से, चेंज ऑफ वेदर से, इससे ये प्रॉब्लम इसकी बढ़ती थी। तो उन्होंने पीजीआई से, चंडीगढ़ से बहुत इलाज करवाया और काफ़ी साल लेने के बाद जब 2-3-4 साल बीत गए, वो उनको फ़र्क नहीं पड़ा, तो उनको लगा कि बस इन्हेलर ही है जिससे उनको बच्चे को थोड़ा फ़र्क पड़ता है। तो उन्होंने बाकी तो सारा इलाज छोड़ दिया, लेकिन इन्हेलर जब भी प्रॉब्लम होती थी तब वो एसओएस लेते थे। और जिस मौसम में या जिन दिनों में ज़्यादा होता था तो इन्हेलर उनको दो-दो बार भी लेना पड़ता था, सुबह शाम दोनों टाइम। क्योंकि हम माइंड पे प्रैक्टिस करते हैं तो माइंड पे जो भी पेशेंट्स के सिम्टम्स, पेशेंट की थिंकिंग, पेशेंट का रिएक्शन, वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। पेशेंट जब मेरे पास आई तो she was 12 years old, उसके मदर उसके साथ आए थे। तो उन्होंने बताया कि पहले तो इसका स्वभाव ठीक था, लेकिन अब ये बहुत ज़िद्दी होती जा रही है। She is becoming very obstinate. ये हमारा सिर्फ एक ही बच्चा है और क्योंकि जब भी कुछ मांगती है तो हम इसको दे ही देते हैं, ले ही देते हैं, ज़्यादा इसके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, तो जो भी इसने मांगा हम उसको लेके दे देते हैं। लेकिन अब ये ज़िद ज़्यादा करने लग पड़ी है कि मुझ-, मैंने ये लेना ही है। पढ़ने में बहुत अच्छी है, she is very intelligent, बहुत हार्ड वर्किंग है, बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं और मैथमेटिक्स में ये हमेशा टॉप करती है। मैथमेटिक्स में इसके बहुत अच्छे नंबर आते हैं। She is very good in mathematics. कोई ड-, रात को अंधेरे से डर, कोई इंजेक्शन से डर नहीं, नहीं कहते किसी चीज़ से डरती नहीं है, ये तो बहुत बोल्ड है, बहुत डरपोक डरपोक नहीं है ये।
तो जब इसको अस्थमा होता है तो सफोकेशन फील होती है, बंद कमरों में घुटन होती है, ये पानी पीती रहती है बार बार और इसको फ्राइड फूड और स्पाइसी चीज़ें ये बहुत पसंद है, लेकिन इसकी प्रॉब्लम इन चीज़ों से बढ़ जाती है। कोल्ड ड्रिंक्स बहुत पसंद है, लेकिन इन सब चीज़ों से इसकी प्रॉब्लम बढ़ती है। तो इन्होंने इतना कुछ जो भी बताया उसमें तीन चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट निकली। पहले तो ये था कि allergicasthma था जो कि एग्रीवेट होता था चेंज ऑफ वेदर पे, एग्रीवेट होता था cold drinks and cold air से। डिज़ायर्स थी इसकी स्पाइसी एंड कोल्ड थिंग्स। और अगर माइंड में लेंगे तो माइंड में दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूब्रिक्स थे। That was obstinate, क्योंकि बच्चा बहुत ज़्यादा जिद्दी हो रही थी अब वो, और दूसरा उसका मैथमेटिक्स बहुत अच्छा था। ये बात उसके मदर ने कम से कम तीन या चार बार बोली, डॉक्टर साहब मैथ में इसके बहुत पूरे के पूरे नंबर आते हैं, सौ में से सौ नंबर आते हैं। जब मैंने ये सब रूब्रिक्स कंपाइल किए इन माई कंप्यूटर तो I had three medicines, arsenic album, nux vomica and tuberculinum. और इन तीनों मेडिसिन्स में जो सबसे ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करने वाला रूब्रिक था वो था मैथ्स एप्ट फॉर। वो आर्सेनिक में नहीं था, ट्यूबरकुलाइनम में नहीं था। इसी बेसिस के ऊपर मैंने उसको नक्स वोमिका थर्टी की एक डोज दी। उसके बाद कुछ दिनों तक पंद्रह दिन सैकलैक लेने के बाद काफ़ी बेटर फील हुआ और उन्होंने उसका इन्हेलर छोड़ दिया। उसके बाद फिर जब तीन चार महीने तक चेंज ऑफ वेदर आया तो फिर उसको बच्चे को थोड़ी प्रॉब्लम हुई, लेकिन पहले जितनी नहीं थी। जब भी कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स हमने प्रैक्टिकली क्लिनिकल उनमें देखी हैं तो उसमें क्या होता है कि प्रॉब्लम की इंटेंसिटी कम होती जाती है और ड्यूरेशन जो उसके ठीक रहने वाली है वो बढ़ती जाती है। इस केस में भी ऐसे ही हुआ। इस केस में दो साल लगे पेशेंट को ठीक होते हुए, और जैसे ही चेंज ऑफ वेदर आता था प्रॉब्लम होती थी, लेकिन पहले से काफ़ी कम। छः महीने के बाद फिर चेंज ऑफ वेदर हुआ और स्लाइट प्रॉब्लम हुई स्नीजिंग वगैरह की। उसके तब मैंने उनको नक्स वोमिका सिक्स की एक डोज दे के सेकलैक कंटिन्यू किया। फिर पेशेंट ठीक रहा, काफ़ी देर तक ठीक रहा। उसके बाद अनदर सिक्स मंथ्स के बाद फिर से चेंज ऑफ वेदर हुआ और प्रॉब्लम थोड़ी सी हुई।
तो यहाँ नक्स वोमिका सिक्स की one dose and Seclac for some days ये फिर दिया। तकरीबन ये प्रोसेस दो साल चलता रहा। दो साल के बाद इस पेशेंट को आज तक दस साल बीत गए। दस साल से मुड़ के कभी भी अस्थमा या एलर्जिक राइनाइटिस या कोई छींके कुछ भी नहीं हुआ। सिर्फ नक्स वोमिका थर्टी एंड सिक्स की कुछ डोजेस से एंड सेकलैक ये पेशेंट का अस्थमा बिल्कुल ठीक हुआ। इसमें सिर्फ नोट क्या किया, मैथ्स एप्ट फॉर, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि यही एक बात थी जो उसके मदर एक बार नहीं, दो बार नहीं, कम से कम चार बार उन्होंने ये बात रिपीट की होगी। और जो फिजिकल सिम्टम्स थे वो भी एग्रीवेशन कोल्ड्स, नक्स वोमिका बहुत चिल्ली होता है, और स्पाइसी फूड्स एंड डिज़ायर्स जो थी उसकी स्पाइसी फूड की, वो भी नक्स वोमिका में बहुत ज़्यादा होता है। सो इसलिए this is a beautiful case of allergic asthma जो नक्स वोमिका से ठीक हुआ और हंड्रेड परसेंट पिछले दस सालों से ये बिल्कुल ठीक है। So this is all about allergic asthma case. Next video में किसी और केस की बात करेंगे। Thank you so much for watching this video. Recently मैंने ट्यूटोरियल स्टार्ट किए हैं, ट्यूटोरियल्स फॉर यंग होम्योपैथ्स या उन होम्योपैथ्स के लिए जिन्होंने माइंड पे प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है, जो भी माइंड में परफेक्ट नहीं हुए उनके लिए। तो सबसे पहला जो ट्यूटोरियल था वो केस टेकिंग का था। आप यूट्यूब पे जाके सब्सक्राइब कीजिए मुझे, मेरे चैनल को, और उसमें मैं हर वीडियो के एंड में एक क्वेश्चन पूछूंगी, उसका आपने आंसर देना है। और उस आंसर अगर आपके ज़्यादा सारे आंसर ठीक हुए इन डिफरेंट वीडियोस तो उसके लिए आपको रिवार्ड मिलेगा। So thank you so much for watching this video and keep watching my tutorials.